हेलो फ्रेंड मेरा यूट्यूब चैनल बाग बगीची में आपका स्वागत है गुडल का जो फूल होता है वो देखने में कितना खुबसूरत लगता है पहले दिन आप देख रहे हैं कितने सुन्दर सुन्दर फूल के लिए हैं और अगले दिन ही देखते हैं कि उसमें वाइट पावडर जैसी डिजीज लग गई है आज कल की सीजन में यह है इस पर बहुत जोर रहता है इस डिजीज का प्लांट्स पर जादे तर मैंने देखा है गुडल है क्रैसुला है कितने प्लांट्स पर ये वाइट पावडर बिल्कुल ऐसे गौंद की तरह चिपक जाता है जैसे thरमाकोल चूरा करके लगा दिया हो बिल्कुल पीस के लगा दिया हो यह सारा कली खा जाता है कली सूकर गिरने लगती है इस डिजीज के कारण और प्लांट्स दीरे-दीरे मर जाता है इस डिजीज से अपने प्लांट्स को बचाईए सबसे पहले अगर बहुत ज़्याद है यह डीजिस प्लांट्स पर तो उस इस टिक को आप काट दीजिए और अगर नीचे की साइड भी लगी भी है तो उसे पानी की तेज प्रेशर यानि की पाइप से आप उसको वाश करिए पानी की तेज धार से काफी हद तक वे डीजिस हट जाएगी और उसके बाद इस पर नीम ओल का स्प्रे करिए पहले दिन नहीं हटी अगले दिन फिर इस्प्रे करिए इस तरह करके आप हपते में एक बार पंदरे दिन में एक बार करके आप इस डीजिस को बिल्कुल खतम कर सकते हैं और आपका प्लांट्स बिल्कुल स्वस्थ रहेगा उस पर फूल फिर से मुस्कुराएंगे एक मग पानी में वन या टू ड्रोफ्स नीम ओयल डालिए और उसके बाद इस्प्रे बोटल में इसको भर कर इस्प्रे कीजिए अगर इस्प्रे बोटल नहीं है तो मगे में भी आप उपर से डाल सकते हैं और एक चीज और ध्यान रखिए जो बच जाता है पानी उसको आप में डाल दीजिए जड़ों में वह बहुत जरूरी होता है क्योंकि जो मैली बग उपर से गिरेगा वह नीचे पोट में जाएगा तो वहां भी वह टेक कर सकता है तो उसके लिए भी आप उसको पोट में कम से कम एक मग पानी तो वन या टू ड्रोफ्स नीम ओल की डालके ड कारंटी आपका मैली बग बिल्कुल हट जाएगा यह मेरा गुडल का प्लांट है सर्दियों में इस पर भी मैली बग ने अटेक कर दिया था और इसकी सारी बड्स गिरने लगी थी और मैंने इस पर नीम ओल का स्परे किया तो अब यह बिल्कुल स्वस्त पोदा है और इस कितने अच्छी फ्लावरिंग हो रही है प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट्स करें शेयर करें बेल आइकोन में दबाएं जिससे नया कोई भी वीडियो मेरा आएगा तो आपको सबसे पहले पता लग जाएगा